नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ। दोस्तों, मदन मोहन मालवीय राजकीय आयुर्वेद विश्वविद्यालय उदयपुर ने तेईस सौ इक्यानवे नंबर विज्ञप्ति जारी करते हुए तीन जून 2022 के माध्यम से यूटीबी आधार पर विभिन्न पदों का के लिए जो आवेदन है वो मांगे हैं, किस प्रकार से हैं। साथ ही मैं बता दूं, ये जो यूटीबी भर्ती है अन्य भर्तियों से भिन्न है। इसमें मानदेय भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर आयुर्वेद महाविद्यालय द्वारा दिया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, राज्य सरकार के पत्रांक दिनांक 1 जून 2022 द्वारा प्राप्त स्वीकृति की अनुपालना में भारतीय चिकित्सा पद्धति राष्ट्रीय आयोग के न्यूनतम मानकों की पूर्ति के क्रम में निम्नांकित पदों को तत्कालीन अस्थायी आधार पर यानी कि अर्जेंट टेम्पररी बेसिस पर लिया जाना है। इच्छुक अभ्यर्थी कार्यालय कार्यालय प्राचार्य मदन मोहन मालवीय राजकीय आयुर्वेद महाविद्यालय उदयपुर में अपने समस्त दस्तावेज, जिसमें शैक्षणिक, तकनीकी और अनुभव की एक सेल्फ अटेस्टेड प्रतिलिपि के साथ अपने बायोडेटा एवं निर्धारित आवेदन पत्र सहित बंद लिफाफे में दिनांक 10 जून 2022 को साय पाँच बजे तक कार्यालय में जमा करवा सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो भर्ती है वो आ चुकी है अर्जेंट टेम्परेरी बेसिस पे, और जो अभ्यर्थी इच्छुक है वो 10 जून 2022 तक साय पाँच बजे तक अपना आवेदन दे सकते हैं। आप देख सकते हैं जिसमें किस पद पर भर्ती है, कितने पद हैं और प्रतिमाह मानदेय यहाँ पर कितना दिया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, प्रोफेसर प्रसूति तंत्र एवं स्त्री रोग एक पद, मासिक मानदेय बावन हजार आठ सौ रुपये। एसोसिएट प्रोफेसर स्वस्थ व्रत एक पद सैंतालीस हजार दो सौ, लेक्चरर एक पद उनचालीस तीन सौ, लेक्चरर अंगत तंत्र एवं विधि आयुर्वेद का एक पद उनचालीस तीन सौ, लेक्चरर पंचकर्म एक पोस्ट उनचालीस तीन सौ, लेक्चरर कुमार भर्ते एक पद उनचालीस तीन सौ, लेक्चरर शालक्य तंत्र दो पद उनचालीस तीन सौ, लेक्चरर मौलिक सिद्धांत एक पोस्ट उनचालीस तीन सौ रुपये, आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी आठ पोस्ट मासिक मानदेय उनचालीस तीन सौ। इसी प्रकार से नर्सिंग अधीक्षक सेकंड दो पोस्ट इकतीस हजार सौ रुपये, वरिष्ठ नर्स कंपाउंडर पंद्रह पोस्ट छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये, कनिष्ठ नर्स कंपाउंडर सत्रह पोस्ट तेईस हजार सात सौ रुपये मासिक मानदेय, लैब टेक्नीशियन ग्यारह पोस्ट अट्ठारह हजार पाँच सौ मानदेय। इसी प्रकार से प्रयोगशाला सहायक चार पोस्ट अट्ठारह हजार पाँच सौ रुपये मासिक मानदेय, इलेक्ट्रीशियन एक पोस्ट तेरह हजार पाँच सौ, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी चतुर्थ श्रेणी संवर्ग के बारह कर्मचारी बारह हजार चार सौ मासिक मानदेय, पाचक चतुर्थ श्रेणी संवर्ग में चार पोस्ट बारह हज़ार चार सौ रुपये। इसी प्रकार से परिचारक चतुर्थ श्रेणी संवर्ग में बारह छः पोस्ट बारह हज़ार चार सौ मासिक मानदेय। इन्होंने कहा कि सभी आवेदन पत्र की जांच उपरांत मेरिट आधार पर चयन किया जाकर दस्तावेज की जो सूचना है वो आपको education dot Rajasthan dot G O V slash Ayurveda college Udaipur पर दिनांक 13 जून 2022 को सायं पाँच बजे अपलोड की जाएगी। इस हेतु कोई पृथक से कॉल लेटर नहीं भिजवाया जाएगा। UTB आधार पर उक्त भर्ती नियमित नियुक्ति होने अथवा वित्तीय वर्ष 2022-23 यानी कि 31 मार्च 2023 अथवा राज्य सरकार निदेशालय द्वारा पदोन्नति स्थानांतरण के माध्यम से पद स्थापन किए जाने अथवा अग्रिम आदेश तक जो भी पहले हो तक लागू होगी। तो दोस्तों यहाँ पर अर्जेंट टेम्परेरी बेसिस पर मदन मोहन मालवीय आयुर्वेद महाविद्यालय उदयपुर ने विभिन्न पदों के लिए अच्छे खासे मानदेय पर जो हाईएस्ट जो मानदेय है वो बावन हज़ार आठ सौ यहाँ पर प्रो, प्रोफेसर जी जो प्रोफेसर है प्रसूति तंत्र एवं स्त्री रोग इनका रखा गया है और सबसे कम जो मानदेय है वो परिचारक पाचक और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी का रखा गया है बारह हज़ार आठ सौ रुपये। तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं दस जून तक और तेरह जून को यहाँ पर जो जिन जिन अभ्यर्थियों का चयन होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो लिस्ट है वो यहाँ पर तेरह जून को साढ़े पाँच बजे अपलोड की जाएगी। इन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार से कोई इनके लिए कॉल लेटर यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं भिजवाया जाएगा। जिन अभ्यर्थियों का वेरिफिकेशन लिस्ट में नाम होगा वह स्वतः ही निर्धारित समय और स्थान पर अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उपस्थित हों। साथ ही निर्देश जैसा कि आप देख सकते हैं उपरोक्त भर्ती की हेतु आयु सीमा राजस्थान आयुर्वेद यूनानी होम्योपैथी और प्राकृतिक चिकित्सा सेवा नियम उन्नीस सौ तिहत्तर अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ छियासठ के अनुसार रहेगी। साथ ही उपरोक्त पदों हेतु निर्धारित योग्यता अनुभव राजस्थान आयुर्वेद यूनानी होम्योपैथी और प्राकृतिक चिकित्सा सेवा नियम उन्नीस सौ तिहत्तर और अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ छियासठ के अनुसार होगी। चतुर्थ श्रेणी संवर्ग के पद हेतु न्यूनतम योग्यता आठवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। पदों में कमी और वृद्धि करने का पूर्ण अधिकार राज्य सरकार के पास है। चयन प्रक्रिया में अंतिम जो चयन निर्णय है वो चयन समिति का रहेगा। दस्तावेज सत्यापन में उपस्थित होने वाले अभ्यर्थियों को कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। इस हेतु कोई टी ए डी ए यहाँ पर देय नहीं होगा। अभ्यर्थियों को चयन पर कार्य ग्रहण करने से पूर्व सक्षम अधिकारी द्वारा जारी स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, एसपी द्वारा जारी पुलिस वेरिफिकेशन प्रमाण पत्र तथा पचास रुपए के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पर अपना शपथ पत्र देना होगा कि उसके विरुद्ध कोई भी आपराधिक प्रकरण दर्ज नहीं है तथा कार्य ग्रहण के पश्चात पंद्रह दिवस के भीतर पुलिस वेरिफिकेशन जमा करवाना अनिवार्य रहेगा। समस्त चयनित अभ्यर्थियों को कार्य ग्रहण के समय कार्मिक विभाग के परिपत्र दिनांक 4 अक्टूबर 2013 के अनुसार धूम्रपान गुटखा नहीं करने का शपथ पत्र देना होगा और चयनित अभ्यर्थियों को कार्य ग्रहण करते समय पाँच सौ रुपये के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पर शपथ पत्र प्रस्तुत करना होगा कि वे भविष्य में चयनित पद पर नियमित होने के संबंध में किसी भी स्तर पर वाद प्रस्तुत नहीं करेंगे। प्रोफेसर महेश दीक्षित जो प्राचार्य उनके हस्ताक्षरों से भर्ती विज्ञप्ति यहाँ पर जारी की है। साथ ही मैं बता दूं, भर्ती विज्ञप्ति का जो संपूर्ण जो बायोडेटा है वो हमारे Telegram Group नर्सिंग न्यूज़ पे मिल जाएगा। साथ ही किस प्रकार से फॉर्म अप्लाई करना है मैं बता दूं, वो जो फॉर्म है ऑफलाइन है, आप देख सकते हैं। फॉर्मेट फॉर एप्लीकेशन परिशिष्ट सी से में दिया गया है, जिसमें सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट नंबर है आपको बढ़ने होंगे। एडवर्टाइजमेंट नंबर मैं आपको बता देता हूँ, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो प्रति स्लैश वन स्लैश एक सौ दस slash U T B slash दो हज़ार इक्कीस स्लैश तेईस इक्यानवे दिनांक तीन जून दो हज़ार बाईस रहेगा। इस प्रकार से किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम आएगा, अपना आपका फुल नेम, पूरा फॉर्म जो है इंग्लिश में भरना है। साथ ही आपको एक self attested passport size photograph जो है वो भी अटैच करनी होगी, जो यहाँ पर गजेटेड ऑफिसर से अटेस्टेड करवाई जाएगी। फादर या husband name, date of birth, education और टेक्निकल क्वालिफिकेशन की जो डिटेल है वो आएगी। एक्सपीरियंस आपके पास है तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आएगी। इसी प्रकार से पत्राचार का पता, permanent address, contact number, email address और एनी अदर इंफॉर्मेशन जो भी है। साथ ही डिक्लेरेशन पे लास्ट में कैंडिडेट्स के हस्ताक्षर करने। तो दोस्तों इस प्रकार से विभिन्न पदों के लिए मदन मोहन मालवीय जो आयुर्वेद महाविद्यालय है उसने विभिन्न पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं और आप देख सकते हैं 10 जून तक साय पाँच बजे तक आप अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। 10 जून बाद में किसी भी प्रकार के आवेदन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा और 13 जून को साय पाँच बजे education dot Rajasthan slash Ayurveda college Udaipur की साइट पर जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो लिस्ट है वो यहाँ पर जारी की जाएगी। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। आपके अपने यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब बटन के साथ ही बेल आइकन है उस पर भी क्लिक करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।